अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक करके नोटिफिकेशंस को ऑन कर लीजिए फॉर फ्यूचर अपडेट्स के लिए।
Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि आज जो आपका एग्ज़ाम था फॉर DAV Staff Recruitment, जिसमें आपका पीजीटी बायोलॉजी और पीआरटी पंजाबी का एग्ज़ाम था, ये आपका सिक्स्थ ऑफ मार्च को एग्ज़ाम है आपका, जो आज हो गया है। तो इसमें आपके कैसे क्वेश्चंस आए थे पीजीटी में और पीआरटी में। पीआरटी पंजाबी जो है आपका स्टेट लेवल ये जो आपका सब्जेक्ट है, तो इसके बारे में मैं थोड़ा आपको कम बताऊंगा because इसकी नॉलेज मैक्सिमम होती है। लेकिन जो बायोलॉजी का इस बार एग्ज़ाम था वो कैसा रहा बच्चों का, कैंडिडेट्स का, जिन्होंने ये रिक्रूटमेंट फॉर्म फिल किया था फॉर डीएवी पीजीटी पोस्ट के लिए, तो मैं आपको सारा सिलेबस वगैरह बताऊंगा कैसा एग्ज़ाम था। तो देखिए, अगर हम बात करें जो आज इनका एग्ज़ाम हुआ है इवनिंग शिफ्ट में बायोलॉजी का, इसमें जो आपका इंग्लिश एंड एप्टीट्यूड था ये ऑल ओवर जितने भी मेरी कैंडिडेट से बात हुई सभी का बहुत अच्छा गया। इसमें आपके कोडिंग डिकोडिंग आए थे, सिनोनियम एंटोनियम्स आए थे, फिल इन the blanks आए थे, और कि कुछ ऐसे क्वेश्चंस आए थे जैसे play is related to toy then study is related to dash, pen is related to boiling then pen drive is related to dash. ऐसे क्वेश्चंस आए थे। ये थे आपके जनरल इंग्लिश और एप्टीट्यूड के, जो कि जितनों भी मेरी बच्चों से बात हुई है ऑल ओवर सभी का बहुत अच्छा ये एग्ज़ाम गया है। फर्स्ट पार्ट जो था पार्ट ए, लेकिन जो पार्ट बी था ये बहुत ही उनका टफ था। जो पहले मैं आपको टॉपिक बता देता हूँ ये कैसे आए थे, फिर मैं आपको बता दूंगा किस लेवल का एग्ज़ाम था। एलन रूल आया था इसमें, DNA, single cell, protein, assertion, reasoning बहुत आए थे इसमें, पॉपुलेशन रिलेटेड क्वेश्चन थे, परसेंटेज रिलेटेड, कोविड नाइन्टीन के कुछ क्वेश्चन थे, ब्लू व्हेल के रिलेटेड कुछ क्वेश्चन थे। और इसमें मैक्सिमम जो कंसेप्ट थे वो पोस्ट ग्रेजुएशन रिलेटेड कंसेप्ट थे, एनसीईआरटी का कोई भी कंसेप्ट नहीं था। I again repeat, NCERT तो भूल ही जाओ कि इस एग्ज़ाम में थी, एनसीईआरटी का कोई भी कंसेप्ट नहीं था। लेकिन ये जो एग्ज़ाम था काफ़ी स्टैंडर्ड था और इसमें आपका ज़्यादातर एप्लीकेशन बेस था, आपकी नॉलेज बेस था कि कैसी आपका नॉलेज है वो आपने उसमें शो करनी है, जो भी था। और काफ़ी बच्चों का तो ऐसा भी कहना है कि हमने टॉपिक पहले कभी सुने नहीं है कि ये भी बायो में होते हैं। और एक चीज़ यहाँ पर इंपॉर्टेंट बता दूँ जो मुझे काफ़ी कैंडिडेट्स ने बताई कि प्लस वन प्लस टू में बेशक बोलते हैं कि आपका ये जो सिलेबस है एनसीईआरटी बेस्ड होता है for competitive exam for entrance, तो उसके लिए यही उन्होंने प्रेफर किया कि कभी भी आपका कोई भी एंट्रेंस एग्ज़ाम हो एनसीईआरटी तो भूल ही जाओ, एनसीईआरटी पे मत डिपेंड रहो, जो एक्स्ट्रा बुक्स हैं अदर राइटर्स की वो फॉलो करें, जैसे दिनेश की बुक्स हो गई, एवरग्रीन की बुक्स हो गई, प्रदीप की बुक्स हो गई। जैसे मैं अपने टाइम में ये बुक्स रेफरेंस बुक्स फॉलो करता था, ये फॉलो करिए। एनसीईआरटी पर तो डिपेंड ना ही रहो तो बेटर है, because ये जो एग्ज़ाम आया था ऑल ओवर ऐसा था कि एनसीईआरटी से तो कुछ था ही नहीं, जिनसे मेरी बात हुई। तो बाकी पीआरटी का जो लेवल था सेकंड पंजाबी का काफ़ी अच्छा बच्चों का गया। पार्ट ए तो चलो कॉमन सी बात है, इसमें था नहीं बिकॉज लैंग्वेज का एग्ज़ाम था, तो पंजाबी का जितना भी ऑल ओवर गया बच्चों का बहुत अच्छा एग्ज़ाम गया। ईजी बोल सकते हैं, डिफ़िकल्ट नहीं बोल सकते, ना ही मॉडरेट बोल सकते हैं। तो ये स्टेट लैंग्वेज है तो इसका एग्ज़ाम अच्छा गया। लेकिन पीजीटी बायोलॉजी वालों का एग्ज़ाम बहुत ही डिफ़िकल्ट था, जिनसे मेरी बात हुई। हाँ, पार्ट ए ईजी था no doubt, but part B में उन पार्ट बी ने तसल्ली करा दी, बिकॉज उसमें काफ़ी क्वेश्चंस हार्ड थे और जैसे मैंने आपको बताया काफ़ी क्वेश्चंस ऐसे थे जो बच्चों ने कभी सुने ही नहीं थे। तो ये था आज का हमारा आज का वीडियो रिगार्डिंग जो आज का आपका शिफ्ट था, इवनिंग शिफ्ट, जिसमें पीजीटी बायोलॉजी बायो और पीआरटी पंजाबी का एग्ज़ाम था, जिसमें जो जो सिलेबस वगैरह आया था जो मैंने आपके साथ शेयर किया। ऐसी अपडेट्स के लिए ज़रूर हमें टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन करिए, आल्सो सब्सक्राइब आवर चैनल अगर फर्स्ट टाइम विजिट किया है। और काफ़ी बच्चों को एक डाउट आ रहा है कि सीबीटी का रिजल्ट कब आएगा और इसके पासिंग क्राइटेरिया क्या रहेगा। देखिए, इसका पासिंग क्राइटेरिया कोई नहीं है, ना ही बोर्ड ने कोई पासिंग क्राइटेरिया आउट किया है कि ये जो पासिंग क्राइटेरिया इतने पास मार्क्स वाला बच्चा पास आउट होगा, और नेगेटिव मार्किंग तो है ही नहीं है इसमें। तो बाकी बात रही रिजल्ट की, जब आपके सारे एग्जाम्स ख़त्म हो जाएंगे उसके विद इन ए वीक और टेन डेज़ के अंदर आपका जो रिज़ल्ट है वो डिक्लेयर कर दिया जाएगा। रिज़ल्ट बाय पो बाय ईमेल आपको आपकी ईमेल आईडी पर भी आ सकता है और जो रिज़ल्ट आप ऑनलाइन भी चेक कर सकते हैं। इसका क्या क्राइटेरिया रहेगा रिज़ल्ट आउट का, तो उसके लिए ज़रूर हमें फॉलो करिएगा। जैसे ही इसकी लेटेस्ट अपडेट्स आती हैं वो हम अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड करते रहते हैं, जो कि आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल होगा। सो फ्रेंड्स, वीडियो को ज़रूर लाइक करिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब करिएगा for future updates. So thank you friends for watching this video and for your valuable time.